समाजवादी पार्टी के मुखिया akhilesh yadav जी का हृदय से आभार प्रकट करता हूँ। उन्होंने मुझे सर्वेंट डिप्टी सीएम कहा है, ये सही है। मैं जनता के सेवक के रूप में, नौकर के रूप में प्रदेश की जनता के लिए काम करता हूँ, जबकि akhilesh yadav जी राजघराने से आते हैं, राजाओं की तरह व्यवहार करते हैं। उनके पिताजी प्रदेश के मुख्यमंत्री कई बार रहे हैं, वो स्वयं प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं। और मैं akhilesh yadav जी को इस बात के लिए धन्यवाद अदा करता हूं, आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने मुझे सर्वेंट डिप्टी सीएम माना है। बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार, आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन आवाज। मैं हूं आपके साथ आकाश त्रिवेदी। उत्तर प्रदेश के deputy cm brajesh pathak और समाजवादी पार्टी अध्यक्ष akhilesh yadav एक बार फिर से आमने सामने आ गए हैं। akhilesh yadav ने brajesh pathak के सर्वेंट कर संबोधित कर दिया है। इसके बाद brajesh pathak हमलावर हो गए। उन्होंने कहा है कि मुझे गर्व है कि मैं जनता का नौकर हूं। बुधवार को गरमाए माहौल के बाद गुरुवार को brajesh pathak ने अपने नाम में ही बदलाव कर दिया। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर अपना नाम बदलकर सर्वेंट brajesh pathak कर दिया। दरअसल जेपीएनआईसी विवाद को लेकर akhilesh yadav ने राज्य सरकार पर जोरदार हमला बोला था। akhilesh yadav ने यहां पर दीवार फांदी थी और इस मामले में brajesh pathak का बयान भी सामने आया था। अखिलेश ने इसी को लेकर डिप्टी सीएम पर निशाना साधा और उसके बाद राजनीति और ज़्यादा गर्मा गई। और वहीं अब आपको बता दें कि akhilesh yadav ने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया की पुण्यतिथि पर डिप्टी सीएम पर जोरदार हमला बोला। उन्होंने कहा कि डिप्टी सीएम किसी भी मसले में इतने ज़्यादा कूदने का शौक है तो एक एशिया गेम्स में क्यों नहीं चले जाते, कम से कम वहां मेडल लेकर तो आ जाते। अखिलेश ने जेपीएनआईसी में हुए बवाल पर कहा कि आज सवाल समाजवादियों के संग्रहालय को पूरा नष्ट किए जाने का होना चाहिए। आखिरकार ये सरकार क्यों छुपाना चाहती है, आखिर नियम साफ क्यों नहीं होता। वहीं आपको बता दें कि akhilesh yadav ने कहा कि उनकी नीयत साफ होती तो जयप्रकाश नारायण जी को पॉलीथीन से नहीं ढकती। इसके बाद जब उसने brajesh pathak की ओर से किए गए दावे पर सवाल किए तो वे और ज़्यादा भड़क गए। वहीं सपा अध्यक्ष ने डिप्टी सीएम पर भड़कते हुए उन्हें सर्वेंट बता दिया। उन्होंने कहा कि आ, सर्वेंट के सवालों का जवाब नहीं देते। इसके बाद उन्होंने भाजपा सरकार में संविधान पर हो रहे हमले का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जिस दिन संविधान खत्म हुआ तब सबकी आज़ादी छीन जाएगी। उन्होंने आरोप लगाया कि भाजपा के लोग इस रास्ते पर समाज और लोगों को ले जा रहे हैं। अखिलेश ने इस मौके पर बेरोजगारी का भी मुद्दा उठाया। वहीं brajesh pathak ने akhilesh yadav के बयान पर पलटवार किया। डिप्टी सीएम ने उन्हें राजाओं की तरह आचरण करने वाला करार दे दिया। brajesh pathak ने कहा कि मुझे गर्व है कि जनता का नौकर हूं। उन्होंने मुझे सर्वेंट कहा, मुझे गर्व है। akhilesh yadav तो खुद राजा जैसे रहते हैं, मैं जनता का सेवक हूं और नौकर के रूप में काम करता हूं। akhilesh yadav ने राजघराने से आते हैं और राजाओं की तरह व्यवहार करते हैं। मुझे जनता का नौकर बताने के लिए akhilesh yadav का धन्यवाद। उन्होंने इसके बाद गुरुवार को सीएम ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर नाम बदलकर मामले को अलग ही राजनीति का रंग दे दिया। वहीं दर्शकों बता दें आपको कि अब उन्होंने यानी कि brajesh pathak ने अपने सोशल मीडिया एक्स पर अपने नाम के आगे सर्वेंट लिख दिया और लिख दिया सर्वेंट brajesh pathak. अब इसको लेकर उन्होंने तमाम बातें कही कि akhilesh yadav राजघराने से आते हैं, वो राजाओं की तरह रहते हों, लेकिन मैं जनता का सेवक हूं और मैं जनता की सेवा के लिए ही बना हूं और मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं कि अगर वो मुझे जनता का सेवक कहते हैं तो। अब इस पूरी बात को लेकर पूरी तरह से माहौल गर्मा चुका है और अब देखना ये होगा कि जिस तरह से akhilesh yadav ने brajesh pathak को सर्वेंट कह दिया, जनता का नौकर कह दिया, और ऐसे में वो इस बात को एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ मैं जनता का नौकर हूं और मैं इस बारे में akhilesh yadav को धन्यवाद देना चाहता हूं। तो अब सवाल उठता है कि akhilesh yadav ने जानबूझकर ये बात कही या फिर उन्होंने भाषण के चलते अपने जोरदारी की बातों को चलते इस बात को कह दिया। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए next9newspoliticalbyte।